आगे मिंगजू दोंग से बात करने की कोशिश करती है, पर दोंग उसकी एक भी बात सुनने को तैयार ही नहीं होता। तो मिंगजू को भी गुस्सा आ जाता है और वो पानी में कूद जाती है। तो दोंग अपनी जान पर खेलकर मिंगजू की जान बचाता है और कहता है, तुम पागल हो गई हो। तो मिंगजू कहती है, तुम मुझे अपनी लाइफ से इतनी आसानी से बाहर नहीं निकाल सकते, अब तुम भी मान लो कि तुम मुझे नहीं भूल सकते। तो दोंग मिंगजू की ऐसी बातें सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है। दूसरी तरफ जिनसू एक जगह पर ऑडिशन देने के लिए जाती है, क्योंकि उसे पता चलता है कि यहाँ पर एक डांसर की जरूरत है, लेकिन उसे वहाँ जाकर पता चलता है कि यहाँ पर उसे एक बार डांसर बनकर अमीरों को लुभाना पड़ेगा और उसके साथ रात बितानी पड़ेगी। तो जिनसू जैसे ये सारी बातें सुनती है तो वो पूरी तरह से शॉक्ड हो जाती है और वहाँ से भागने की कोशिश करती है, पर वहाँ का मालिक उसे भागने नहीं देता और कहता है, तुमने पहले ही हमारे साथ एग्रीमेंट साइन कर लिया है, दस साल तक हमारी एम्प्लॉय हो, इसलिए तुम यहाँ से नहीं जा सकती।
और तुम
तो बेचारी जिनसू ये सब सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वो बॉस को कहती है कि वो ये काम नहीं करेगी। तो वो बॉस जिनसू से जबरदस्ती काम करवाने लगता है और उसे मारने पीटने लगता है। तो एना बीच में आ जाती है और वो बॉस को शांत करती है और कहती है, आप टेंशन मत लीजिए बॉस, मैं इसे समझाती हूँ। और एना उस बॉस को समझा बुझाकर वहाँ से भगा देती है। आगे एना जिनसू को समझाती है कि उसका यहाँ से बाहर निकलना इतना आसान नहीं है, इसलिए उसे बॉस की बात माननी ही होगी। तो जिनसू कहती है, उसकी बात मानने से अच्छा तो मैं मरना पसंद करूंगी। तो एना को जिनसू के लिए बहुत ही बुरा लगता है। तो एना कहती है, तुम फिक्र मत करो, तुम मेरे पीछे रहना, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करने की पूरी कोशिश करूंगी और किसी को भी तुम्हें हाथ लगाने नहीं दूंगी। आगे वो लोग पार्टी में जाते हैं तो जिनसू एना के पीछे ही रहती है। तो वहाँ पर एक बुढ़े की नजर जिनसू पर पड़ जाती है और वो उसके साथ रात बिताने की प्लानिंग करने लगता है। तो एना उस बुढ़े के इरादे को पहले ही भांप लेती है, तो वो उस बुढ़े को एना से दूर रखने की कोशिश करती है, पर वो बुढ़ा अपनी हरकतों से बाज ही नहीं आता और वो जिनसू के साथ जबरदस्ती करने लगता है। तो एना यहाँ पर भी जिनसू को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करती है, पर वो बुढ़ा एना की किसी भी कोशिश को कामयाब होने नहीं देता कि तभी वहाँ पर जैन आता है और उस बुढ़े को सबक सिखाता है और सबके सामने ये कहता है कि जिनसू उसकी है और कोई भी उसकी चीजों को हाथ लगाए ये जैन को पसंद नहीं। तो सारे लोग जैसे ये बात सुनते हैं तो वो लोग पूरी तरह से शॉक्ड हो जाते हैं, क्योंकि पूरे संघाई में किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो जैन के खिलाफ जा सके। और यहाँ पर जैन उस पागल बुढ़े को सबक सिखाता है और उसके बाद वो उस मालिक से मिलता है और उससे वो एना का कॉन्ट्रैक्ट खरीदता है। तो उस मालिक की तो हवा ही टाइट हो जाती है जैन को अपने सामने देखकर। तो जैन कहता है, अगर आइंदा तुमने जिनसू को परेशान करने की कोशिश की तो तुम्हारी खैर नहीं। उसके बाद जैन जिनसू को वहां से लेकर चला जाता है। आगे जैन समझ जाता है कि जिनसू एक स्वाभिमानी लड़की है, वो कभी भी उसकी हेल्प नहीं लेगी। तो इसलिए जैन जिनसू को कहता है, तुमने तीन बार मेरी हेल्प की तो मैंने बदले में तुम्हारी तीन बार हेल्प की, तो अब हमारा हिसाब क्लियर। तो जिनसू कहती है, जो भी हो थैंक यू सो मच मुझे उस बुढ़े से बचाने के लिए। तो जैन कहता है, मेरा ऑफर अभी भी अभी भी वैलिड है, अगर तुम चाहो तो तुम मेरी गर्लफ्रेंड बन सकती हो, अगर एक बार तुम मेरी गर्लफ्रेंड बन गई तो किसी की भी हिम्मत नहीं होगी तुम्हें छूने की। तो जिनसू कहती है, मेरा जवाब अभी भी ना है। तो जैन कहता है, इतना कुछ हो गया है लेकिन फिर भी तुम्हारी अकड़ नहीं गई है। तो जिनसू कहती है, अगर आज तुम यहाँ पर मेरी हेल्प करने नहीं भी आते तो भी मैं कोई ना कोई रास्ता निकाल ही लेती अपने आप को बचाने का, लेकिन अगर मैं खुद को नहीं बचा पाती तो, तो उन लोगों के सामने अपने इज्जत की भेंट चढ़ाने से पहले खुद को मार देती, क्योंकि मैं ऐसा कोई भी काम नहीं करूंगी जिससे मेरे पेरेंट्स का सर नीचा हो। इसलिए थैंक यू सो मच मेरी जान बचाने के लिए। और जिनसू ये कहकर वहां से चली जाती है। तो जैन जिनसू को देखता ही रह जाता है। आगे जैन अपने बंदे को ऑर्डर देता है कि वो जिनसू के पीछे दो बंदे लगा दे ताकि वो उसकी सुरक्षा के लिए चौबीसों घंटे तैयार रहे। आगे जैन जिनसू की जॉब ढूंढने में हेल्प करता है, पर जिनसू को जरा से भी भनक लगने नहीं देता है कि ये सब उसका कारनामा है। और जैन दूर से ही जिनसू को खुश देखकर बहुत ही खुश होता है। आगे जिनसू एक मेकअप कंपनी में जॉब ढूंढने के लिए जाती है तो वहाँ की ऑनर जिनसू के वेशभूषे को और उसकी मासूमियत को देखकर उसे सेलेक्ट कर लेती है और उसे अपने यहाँ काम पर रख लेती है। तो जिनसू ये सब देखकर बहुत ही खुश होती है कि फाइनली उसे एक अच्छी जगह पर काम मिल गया। आगे जैन उस कंपनी की ओनर को अपने साथ डिनर पर इनवाइट करता है और उसका शुक्रिया अदा करता है कि उसने जिनसू को अपने यहाँ काम पर रखा। तो वो ओनर जैन को बताती है कि उसने उसकी सिफारिश पर जिनसू को काम पर नहीं रखा, बल्कि उसे जिनसू के अंदर वो लगन और वो मेहनत और वो एलिगेंट दिखा जिस वजह से उसने जिनसू को काम पर रखा, क्योंकि जिनसू को देखकर लगता है कि वो आगे जाएगी। तो जैन कंपनी की ओनर से जिनसू के बारे में इतनी अच्छी अच्छी बातें सुनकर बहुत ही खुश होता है। इधर मिंगजी और उसकी चमची मैंग को भी पता चल जाता है कि जिनसू को एक अच्छी कंपनी में जॉब मिल गई है। तो मैंग को ये सब देखकर बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता और मैंग उस कंपनी की मैनेजर को जिनसू के खिलाफ भड़काती है और उसे ऑर्डर देती है कि वो कुछ भी करे पर जिनसू को उस कंपनी से बाहर निकाल दे। तो उस मैनेजर को भी जिनसू खास पसंद नहीं होती, तो वो भी मैंग के साथ हाथ मिला लेती है जिनसू को उस कंपनी से बाहर निकलवाने के लिए। आगे वो मैनेजर जिनसू से ढेर सारे काम करवाती है और जिनसू चुपचाप वो सारे काम कर लेती है क्योंकि उसे लगता है कि ये सब उसके काम का हिस्सा है। आगे वो मैनेजर जिनसू को काम से बाहर निकालने के लिए प्रोडक्ट में कुछ खराबी कर देती है और इसका सारा इल्जाम जिनसू पर लगा देती है। तो कंपनी की मालकिन को जब इस बारे में पता चलता है तो उसे ये बात जानकर बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि उसने कभी भी उम्मीद नहीं की थी कि जिनसू इतनी बड़ी गलती करेगी। तो जिनसू अपने बॉस से माफी मांगती है पर उसकी बॉस उसकी एक बात भी नहीं सुनती। उल्टा मैनेजर जिनसू को ये कहती है कि तुमने जो कंपनी का इतना नुकसान किया है इसकी भरपाई तुम्हें ही करनी होगी, अगर तुमने भरपाई नहीं की तो तुम्हें इस जॉब को छोड़कर यहाँ से जाना होगा। तो बेचारी जिनसू बहुत ही परेशान हो जाती है कि वो इतना सारा पैसा कहाँ से लाएगी। तो वो दोंग के पास जाती है पैसे मांगने के लिए, पर उसकी हिम्मत ही नहीं हो पाती कि वो दोंग से इतने सारे पैसे मांग सके। तो वो दोंग से बिना पैसे मांगे ही वहां से चली जाती है और बेचारी रास्ते भर में सोचती हुई जा रही होती है कि वो इतने सारे पैसे कहाँ से लाएगी कि तभी उसकी मुलाकात जैन से हो जाती है। तो जैन जिनसू को इतना परेशान देखकर।
देखकर जिंसू से पूछता है कि अब क्या हो गया, अब वो इतनी परेशान क्यों है। तो जिंसू जैन से कुछ पैसे उधार मांगती है। तो जैन कहता है जब तक तुम मुझे रीजन नहीं बताओगी कि तुम्हें इतने सारे पैसे क्यों चाहिए तब तक मैं तुम्हें पैसे नहीं दे सकता। तो जिंसू जैन को पूरी बात बता देती है। तो जैन जब पूरी बात जानता है तो वो जिंसू को कहता है कि मैं तुम्हें पैसे नहीं दे सकता, अगर मैंने तुम्हें पैसे दे दिए और तुमने वो पैसे जाकर कंपनी में भर दिए तो इससे साफ साफ साबित हो जाएगा कि यहाँ पर सारी गलती तुम्हारी है और तुम कभी भी उस गुनहगार को नहीं पकड़ पाओगी जिसने तुम्हें बुली किया और जिसने तुम्हें इन सब में फंसाया। तुम्हें पता है जब मैं शंघाई में पहली बार आया था तो यहाँ के लोग मुझे और तांगहाई को बहुत ही बुली करते थे।
थे।
पहले तो हमने इन्हें इग्नोर किया, लेकिन एक दिन तंगहाई की जान पर बन आई थी। उसी दिन से मैंने फैसला कर लिया था कि अगर हमें किसी ने बुली किया तो हम चुप नहीं बैठेंगे।
इसलिए
मैं तुम्हें कह रहा, अगर तुमने उन लोगों के खिलाफ आवाज नहीं उठाई तो वो लोग तुम्हें इसी तरह बुली करते रहेंगे और तुम चुपचाप इसी तरह सहती रहोगी। इसलिए खुद को स्ट्रांग बनाओ और उन लोगों के खिलाफ लड़ाई लड़ो, तभी तुम शंघाई में टिक पाओगी। आगे जिंसू भी जैन की बातों को ध्यान से सोचती है तो उसे समझ में आता है कि जैन कोई गलत बात नहीं कर रहा था। अगर वो इसी तरह सहती रही तो वो लाइफ में कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएगी। आगे जिंसू अपने ऊपर लगाए हुए इल्जामों को गलत साबित करने के लिए सबूत इकट्ठा करने लगती है और वो जाकर अपनी बॉस को बता देती है कि इन सारे कारनामों में उसका कोई भी हाथ नहीं था, उसने कोई भी लापरवाही नहीं की और ना ही उसने कोई भी सामान खराब किया।
गलत
तो बॉस को जिंसू की बात पर यकीन हो जाता है क्योंकि जिंसू अपने बेगुनाही की सारी सबूतों को पेश करती है। तो बॉस भी जिंसू को माफ कर देती है। आगे उस मैनेजर को जब ये बात पता चलती है तो वो जिंसू पर बहुत ही भड़कती है। तो जिंसू उस मैनेजर को बताती है कि उसने बॉस के सामने उसका नाम नहीं लिया, लेकिन अगर आइंदा से उसने उसे परेशान करने की कोशिश की या उसकी लाइफ में टांग अड़ाने की कोशिश की तो वो उसे नहीं छोड़ेगी। इसलिए तुम अपने काम से काम रखो और मुझे अपने काम से काम रखने दो, समझ आई। और जिंसू यहाँ पर उस मैनेजर को मुंह तोड़ जवाब देती है। आगे जब जैन को जिंसू के इस कारनामे के बारे में पता चलता है तो वो बहुत ही खुश होता है कि फाइनली जिंसू प्रॉब्लम को हैंडल करना सीख रही है। इधर हान मिंगजी को एक जापानीज पार्टी में लेकर आता है और ये पार्टी एक बिजनेस पार्टी होती है। तो यहाँ पर मिंगजी की मुलाकात ली से हो जाती है और यहाँ पर ली मिंगजी से ऐसी ऐसी बातें करता है जो मिंगजी के सर के ऊपर से जा रही होती है और उसे ली से बात करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता है क्योंकि ली उसे अनकंफर्टेबल महसूस करा रहा होता है। तो मिंगजी हान के पास जाती है और उसे बताती है कि उसे पार्टी में अच्छा नहीं लग रहा, वो घर जाना चाहती। तो हान उसे घर जाने की परमिशन दे देता है। आगे मिंगजी घर जा रही होती है कि तभी वहाँ पर ली उसके सामने आ जाता है और ली यहाँ पर मिंगजी से कुछ ऐसी बातें करता है जिसे सुनकर मिंगजी पूरी तरह से परेशान हो जाती है क्योंकि क्योंकि ली मिंगजी के कुछ ऐसे राज जानता है जिसे सुनकर मिंगजी पूरी तरह से परेशान हो जाती है। आगे मिंगजी घर जाती है तो उसे पास्ट की कुछ बातें याद आती है। जब उसकी मॉम मरने के कगार पर थी तो उसने अपनी बेटी से कहा था कि आज हमारी जो भी हालत है वो जिंसू और उसकी माँ की वजह से है। अगर उन लोगों ने हमें घर से बाहर नहीं निकाला होता तो आज हमारी लाइफ ऐसी नहीं होती। और मिंगजी की माँ ये कहते कहते ही मर जाती है। तो मिंगजी अपनी मॉम की ऐसी हालत देखकर खूब रोती है। आगे मिंगजी के पास इतने भी पैसे नहीं होते कि वो अपनी मॉम का अंतिम संस्कार कर सके। कि तभी मिंगजी की मुलाकात मोटू से होती है। तो मोटू मिंगजी की मॉम का अंतिम संस्कार कर और मोटू मिंगजी को ढेर सारे पैसे भी देता है, पर उसके बदले वो मिंगजी को एक मिशन देता है और कहता है अगर तुमने मेरा ये काम कर दिया तो तुम आजाद हो जाओगी और तुम वैसी लाइफ जी पाओगी जैसा तुम जीना चाहती हो। आगे मोटू मिंगजी को एक पार्टी में लेकर जाता है और वहां जाकर उसे उसका टारगेट दिखाता है और उसका टारगेट कोई और नहीं बल्कि हान और उसका भाई डोंग होता है, जिसे मिंगजी को अपने प्यार के जाल में फंसाना होता है। तो मिंगजी ये सारी बातें याद करके पूरी तरह परेशान हो जाती है और फाइनली हमें यहाँ पर पता चलता है कि मिंगजी हान और डोंग की लाइफ में मोटू के कहने पर ही आई थी, क्योंकि मोटू का कोई मकसद था हान और डोंग की लाइफ में आने का। इधर एना का बॉयफ्रेंड विदेश से पढ़कर वापस आ रहा होता है। ये बात सुनकर एना पूरी तरह से शॉक्ड हो जाती है। तो जिंसू एना से पूछती है कि आखिरकार क्या बात है, वो इतनी परेशान क्यों है। तो एना जिंसू को बताती है मेरा एक बॉयफ्रेंड है जो यूएस में पढ़ाई करता था, हम दोनों चार साल से एक साथ हैं। मेरे बॉयफ्रेंड के परिवार वाले बहुत ही गरीब थे, उनके पास इतने भी पैसे नहीं थे कि वो अपने बेटे को पढ़ाई करवा सके, पर मेरा बॉयफ्रेंड बाहर जाकर पढ़ाई करना चाहता था ताकि वो कुछ बन सके और मुझे एक अच्छी लाइफ दे सके। तो मैंने उसके सपनों को पूरा करने की कोशिश की और उसके पढ़ाई का खर्चा उठाया, जिस वजह से मुझे इस बार में काम करना पड़ा। लेकिन ये बात मेरे बॉयफ्रेंड को नहीं पता, उसे ये पता है कि मैं एक कॉस्मेटिक कंपनी में काम करती हूँ। अगर उसे ये बात पता चल गई कि मैं एक बार डांसर हूँ, ये बात जानकर तो वो मुझसे सारे रिश्ते तोड़ देगा। मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ, मैं उसे खोना नहीं चाहती, प्लीज जिंसू मेरी हेल्प कर। तो जिंसू एना की हेल्प करने के लिए दोंग के पास जाती है और उसे पूरी बात बताती है। तो दोंग उन लोगों की हेल्प करने के लिए मान जाता है। आगे दोंग कॉस्मेटिक कंपनी जाता है और वहाँ के बॉस से बात करने की कोशिश करता है कि वो एना को कुछ दिनों के लिए अपनी कंपनी में जॉब पर रख ले, पर वहाँ की ऑनर इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं होती क्योंकि ये सब उसके रूल के खिलाफ होता है। तो बेचारे दोंग के पास कोई भी ऑप्शन नहीं बचता, तो वो एना के प्यार के लिए नकली कॉस्मेटिक कंपनी खोल देता है ताकि एना के बॉयफ्रेंड को कभी भी पता ना चले कि एना एक बार डांसर है, बल्कि वो इस कंपनी में काम करती है। तो जिंसू ये सब देखकर बहुत ही खुश होती है और वो कहती है हमने कंपनी तो तैयार कर ली, हमें इस कंपनी को रियल कंपनी दिखाने के लिए प्रोडक्ट्स की भी जरूरत पड़ेगी। तो दोंग कहता है अब इसका इंतजाम कैसे होगा। तो जिंसू प्रोडक्ट का इंतजाम करने के लिए जैन के पास जाती है और उससे हेल्प मांगती है। तो जैन जिंसू से पूछता है कि तुम्हें इतने सारे प्रोडक्ट्स की क्या जरूरत है। तो जिंसू यहाँ पर जैन को कुछ भी नहीं बताती और कहती है मुझे इसकी जरूरत है, प्लीज मेरी एक बार हेल्प कर दो ना। और जिंसू यहाँ पर इतने प्यार से जैन को मनाती है कि जैन उसकी रिक्वेस्ट को मना ही नहीं कर पाता और कहता है ठीक है मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। तो जिंसू ये बात सुनकर बहुत ही खुश हो जाती है और वो जैन को गले लगा लेती है और जैन ये सब देख।
बहुत ही खुश होता है। आगे जैन कॉस्मेटिक कंपनी की मालकिन से प्रोडक्ट की डिमांड करता है और उसे प्रॉमिस करता है कि उसके प्रोडक्ट को कुछ भी नहीं होगा। अगर उसके प्रोडक्ट को कुछ भी हुआ तो उसका सारा हर्जाना वो भरेगा। तो कॉस्मेटिक कंपनी की मालकिन जैन के कहने पर उसकी हेल्प करने के लिए मान जाती है। आगे एना का बॉयफ्रेंड जोंग भी यूएस से वापस आ जाता है तो एना अपने बॉयफ्रेंड को इतने साल बाद देखकर बहुत ही इमोशनल हो जाती है और उसके साथ ढेर सारी बातें करती है। इधर जिंसू और दोंग जब उन दोनों को एक साथ इतना खुश देखते हैं तो बहुत ही खुश होते हैं। आगे दोंग जिंसू को एक प्यारी सी जगह पर लेकर जाता है तो जिंसू उस जगह को देखकर बहुत ही खुश होती है क्योंकि वो जगह सच में बहुत ही प्यारी होती है। तो दोंग को यहाँ पर फिर से जिंसू में मिंगजू दिखाई देने लगती है, जिस वजह से दोंग जिंसू को किस करने लगता है, लेकिन तभी वो अपने आप को रोक लेता है क्योंकि वो मिंगजू नहीं होती बल्कि जिंसू होती है। तो दोंग यहाँ पर फिर से बातों को घुमाने फिराने लगता है ताकि वो इस सिचुएशन से बाहर निकल सके। तो जिंसू भी थोड़ा ऑकवर्ड महसूस करती है और वो बाय कहकर वहाँ से चली जाती है। आगे दोंग अपने आप को समझाने की कोशिश करता है कि वो जिंसू के साथ ऐसा नहीं कर सकता, वो जिंसू को मिंगजी समझकर उसकी फीलिंग्स के साथ नहीं खेल सकता। आगे एना अपने बॉयफ्रेंड जोंग को लेकर ऑफिस आती है तो वहाँ के सारे स्टाफ जोंग के सामने ऐसी ही एक्टिंग करते हैं कि जैसे एना इस कंपनी की मैनेजर हो और उसके बिना ये कंपनी चल ही नहीं सकती। और यहाँ पर सारे लोग बहुत ही अच्छे से एक्टिंग करते हैं जिससे जोंग को जरा सा भी शक नहीं होता कि ये एना की कंपनी नहीं है। कि तभी वहाँ पर जैन आ जाता है और उन लोगों को ऐसी हरकत करते हुए देख लेता है। तो जिनसू जैन को साइड में ले जाकर उसे पूरी बात समझाने की कोशिश करती है, पर जैन जाने का नाम ही नहीं लेता। तो दोंग भी जैन को समझाने की कोशिश करता है और यहाँ पर ये लोग बात को संभाल ही रहे होते हैं कि दूसरी तरफ मैंग जिनसू की लाइफ में प्रॉब्लम खड़ी करने का एक मौका भी नहीं छोड़ती और वो जाकर पुलिस में रिपोर्ट कर देती है कि यहाँ पर ये लोग नकली कंपनी बनाकर नकली सामान बेच रहे हैं। तो सारे पुलिस वाले उस कंपनी पर धावा बोल देते हैं और यहाँ पर बहुत बड़ा बवाल खड़ा हो जाता है। तो जोंग के बॉयफ्रेंड को समझ में नहीं आ रहा होता है कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है। तो जिनसू जैन से रिक्वेस्ट करती है कि वो इस मामले को किसी तरह संभाल ले। तो जैन जिनसू के कहने पर उस पुलिस वाले को वहाँ से समझा बुझाकर भगा देता है कि यहाँ पर कोई भी इलीगल काम नहीं हो रहा। तो वो पुलिस वाला भी वहाँ से चुपचाप चला जाता है और एना के बॉयफ्रेंड को कोई भी शक नहीं होता और वो लोग हंसी खुशी वहाँ से चले जाते हैं। आगे जैन उन दोनों से पूछता है कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है, तो वो दोनों जैन को पूरी बात बताते हैं। तो जैन उन लोगों को उनकी इस हरकत के लिए खूब डांटता है और कहता है अगर तुम किसी से सच्चा प्यार करते हो तो तुम्हें उनसे झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि झूठ की नींव पर रखा हुआ रिश्ता कभी भी नहीं टिकता। तुम्हें क्या लगता है कि जोंग से हमेशा सच्चाई छुपी रहेगी? एक ना एक दिन जोंग को सच्चाई पता चल ही जाएगी और जिस दिन जोंग को सच्चाई पता चलेगी तो क्या उस दिन उन दोनों का रिश्ता वैसा रह पाएगा जैसा आज है? वेल जैन की बात सच भी निकलती है और जोंग को एना की सच्चाई पता चल जाती है कि एना एक बार डांसर है। ये बात जानकर तो जोंग को बहुत बड़ा सदमा लगता है और वो एना से अपने सारे रिश्ते नाते तोड़कर वहाँ से चला जाता है। तो एना जोंग की बेरुखी को बर्दाश्त नहीं कर पाती और वो सुसाइड करने के लिए चली जाती है। आगे जब ये बात उन लोगों को पता चलती है तो जिनसू एना को रोकने की कोशिश करती है, पर एना रुकने का नाम ही नहीं लेती। तो जिनसू एना को बताती है कि उसका बॉयफ्रेंड उसे छोड़कर नहीं गया है, बल्कि वो उसका नीचे इंतजार कर रहा है, इसलिए वो नीचे चले और अपने बॉयफ्रेंड से मिले। पर एना जिनसू की बात पर यकीन करने का नाम ही नहीं लेती। तो जिनसू जोंग को ढूंढने के लिए चली जाती है। इधर जैन सीधा जोंग के पास जाता है, जो कि पूरी तरह नशे में धुत रहता है। तो यहाँ पर जैन जोंग को समझाता है कि तुम अपनी गर्लफ्रेंड से नफरत करते हो, लेकिन तुम्हें पता है तुम्हारी पढ़ाई का खर्चा उसने कैसे निकाला, इसी तरह निकाला। उसने अपनी इज्जत को दांव पर लगाकर तुम्हारी पढ़ाई का खर्चा निकाला, तुम्हें इतना काबिल बनाया, और अब जब तुम काबिल बन गए तो अब तुम उसे दूध में पड़ी मक्खी की तरह बाहर निकाल रहे हो। अगर आज वो यहाँ पर इतनी मेहनत से काम नहीं करती तो तुम आज इतने बड़े आदमी भी नहीं बनते। तो जोंग को भी अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो एना के पास जाता है और उससे अपने किए की माफी मांगता है और उसके बाद वो एना को अपने साथ यूएस लेकर चला जाता है ताकि वो वहाँ पर जाकर उसे एक अच्छी लाइफ दे सके। तो जिनसू एना को इतना खुश देखकर बहुत ही खुश होती है। आगे जिनसू को भी पता चल जाता है कि जैन वैसा इंसान नहीं है जैसा वो उसके बारे में सोचा करती थी। जैन बहुत ही अच्छा इंसान है और वो दिल का बहुत ही अच्छा है। वेल फाइनली जिनसू को भी जैन की अच्छाइयाँ धीरे धीरे दिखने लगती है और इन दोनों की नजदीकियाँ भी धीरे धीरे बढ़ने लगती है। आगे जैन के सामने एक बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाती है और उसे पता चलता है कि उसके शहर में बहुत सारे लोग ड्रग्स बेच रहे हैं और उस ड्रग्स की वजह से उसके बहुत सारे भाई दोस्त उस ड्रग्स का शिकार बन रहे हैं और अपनी लाइफ बर्बाद कर रहे हैं। जब जैन को इस बारे में पता चलता है तो जैन अपने भाइयों को उन ड्रग्स से बचाने की कोशिश करता है और इन सब में वो जिनसू की भी हेल्प मांगता है, क्योंकि वो इस मामले में जिनसू के अलावा किसी और पर भरोसा नहीं कर सकता। इसलिए वो जिनसू को कहता है कि वो कोई ऐसी दवाई तैयार करे जिससे वो अपने भाइयों को उन ड्रग्स से दूर रख सके। तो जिनसू कहती है मैं पूरी कोशिश करूंगी। आगे जैन को पता चलता है कि इन सारे ड्रग्स का काम कोई और नहीं बल्कि लोंगसी कर रहा है। तो जैन लोंगसी को ड्रग्स बेचने से मना करता है और कहता है कि आज के बाद शंघाई में कोई भी ड्रग्स नहीं बेचेगा, क्योंकि इस ड्रग्स से बहुत सारे लोगों की लाइफ बर्बाद हो रही है। और जैन लोंगसी के सामने उसके सारे सामानों को आग भी लगा देता है। तो लोंगसी को बहुत ही गुस्सा आता है और वो ये मामला अपने बॉस के पास लेकर जाता है। तो बॉस जैन को कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई लोंगसी के सामानों को जलाने की, तुम्हें पता है ना इन सारे सामानों की वजह से ही हमारा बिजनेस चलता है और हमारे घर का चूल्हा जलता है, तो तुम इस काम के बीच में कैसे आ सकते हो। तो जैन कहता है मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूँ, मैं हर बिजनेस को सपोर्ट करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं इस बिजनेस को सपोर्ट करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हूँ। इस बिजनेस की वजह से मेरे बहुत सारे साथियों की जान गई है, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप ड्रग्स वाले बिजनेस पर रोक लगा दीजिए और हमारे सारे साथियों का भी यही मानना है। तो बॉस को जैन के सामने झुकना ही पड़ता है क्योंकि सारे लोग जैन के साथ होते हैं। आगे जैन दोंग और जिनसू को एक साथ देख लेता है और वो दोनों एक दूसरे के काफी करीब रहते हैं। तो जैन को ये सब देखकर बहुत ही गुस्सा आता है और वो अपना सारा गुस्सा जाकर जिनसू पर निकालता है और कहता है आखिरकार मुझ में ऐसी क्या कमी है जो तुम मुझे छोड़कर दोंग के पीछे पड़ी हुई हो। वो एक अच्छे परिवार से बिलोंग करता है, दिल का अच्छा है और एक साफ सुथरी लाइफ जीता है, इसलिए तुम उसके पीछे पागल होना। और मैं एक माफिया की लाइफ जीता हूँ, हमेशा गुंडागर्दी करता रहता हूँ, इसलिए तुम मुझे पसंद नहीं करती ना। तो जिनसू को जैन की बातें बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही होती है क्योंकि जैन बातों को गोल गोल कर बात कर रहा होता है, जो जिनसू को बिल्कुल भी पल्ले नहीं पड़ रहा होता है। आगे जैन अपना सारा गुस्सा निकाल कर वहाँ से चला जाता है।